हेलो एव्रिवन तो आज की वीडियो में हम बनाने वाले फर्कावाथ की फेमस पापरी चार्ट तो यहां पे एक कटोरी तो जुझी को लिया है या इसमें अट करूँगे दो कटोरी आठा इन इसके बाद मैं इसमें अट करूँगे एक कटोरी अमक्ट तो आपको इतना एड़ करने के बाद इसमें एक चमच नमक एड़ करना है इसके बाद हम लोग इसमें एड़ करेंगे अजवाइन तो एक चमच यहाँ पर मैंने अजवाइन को एड़ किया है उसके बाद हम लोग इसमे थोड़ा थोड़ा पानी डालके अच्छे से इसको मार लेंगे, ऐक अच्छा सा डो तयार करेंगे, तो आपको थोड़ा tight डो तयार करना है, जैसे हम लोग पूरी के लिए आउन्टा मारते हैं, सीम उसी तरीके से आपको मारना है, तो यहाँ पे मै ने अच्छे से यहां पर मैं अच्छे से इसको इस तरह से मल लूँगी जिससे एक अच्छा सा डो लिए तो सुखाने के 20 मिट के बाद आप इसको इस तरह से शेक लिजे तो मैंने यहाँ पर इसको अच्छे इनको सेक लिए ऍसलिए आपको अपर देख लिजें कि इस कलर की जैसी होती है वैसे आपको कड़ाई से निकाल लेना तो ब्राउनिश कलर में जैसी होंगी आपको निकाल लेना है आप लोग देख सकते हो कि एक भी पापड़ी नहीं फूल रही है इसलिए आपको सुखाना बहुत इंपोर्टन्ट है इसको 20 मिट के लिए जरूर सुखाईएगा यहां पे मेरी पापड़ी बनके रेडी हो गई ह आप लोग साइज चोटा या बड़ा कर सकते हो आप हम लोग रेडी करेंगे मसाला तो यहां पे मैंने आलू लिये हैं उबले हुए चार और यहां पे मैंने जो हरी चटनी होती है उसको पीस लिया था काले चने तमाटर प्याज हरी मेश धन्या और मूली को मैंने कर लिया था और थोड़ा सा दही लिया है सो अब हम लोग रेडी करेंगे इसका मसाला उसके लिए आपको चाहिए एक बड़ा सा बावल उसमें आपको आलू ट्रांसफर कर लेने हैं एक जोड़े के लिए आपको दो आलू की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स यहां पर मै बारी काट लेना है एन आपको दो चम्मच इसमें टमाटर आइड करना है इसके बाद आपको काले चने इसमें दो चम्मच आइड करने है उसके बाद यहां पर मैं हरी मिर्च आइड कर रही हूं तो यहां पर मैंने एक हरी मिर्च का यूज किया है अगर आप लोग ज्याद में अपर ज़दाश सब्सक्राइम सब्सक्राइम मैं अबը lah ainda यह झी पर लोग अपने हिसाहब से जितना आपको आपको आड़ करना है, एक चम्मच आमचूर पाउडर आड़ करूँगी, एन इसमें आधा चम्मच मैंने नमक pris लिएक है नॉर्मल उसके बाद मैं एड़ कर लोगी, इसमें दही तो यहां पर मैंने दो चम्मच को आड़ कि देखने में and खाने में भी उतना ही tasty था तो यहां पर मैंने पापडी ले ली है इस तरह से आपको पापडी रख देनी है नीचे उसके बाद आपको ये जो मसाला है इसके उपर इस तरह से पूरे में अच्छे से लगा देना है यह हमारे यहां की बहुत ही famous chart है आप लोग ज़रूर try कीजेगा अपने घर पे तो यहां पर मैंने इसको अच्छे से उपर लगा दिया है अब इसका मैं थोड़ा सा garnish कर दूँगी तो यहां पर मैं थोड़ी सी मूली इसके उपर garnish कर दी है इसके बाद मैं इसके उपर डालूँगी थोड़ा सा धनिया यहां पर रेड़ी हो गई हमारी पापड़ी चार्ट तो एक पापड़ी आपको इसके उपर रख देनी है यह रेड़ी है सर्व करने के लिए तो आप लोग भी enjoy कीजेगा हमारे फरकावाद की famous पापड़ी चार् इसके बाद आपने जो मसाला रेड़ी किया है आपको इसमें mix कर देना है अच्छे से आप इन सब को mix कर लीजे और यहां पर आपकी दूसरे style की पापड़ी चार्ट रेड़ी हो गई है अब आप इसको एक प्लेट में सर्व कर दीजे तो मेरा जो second वाला method है वो मुझे कर दिया है मूली के साथ और इसके बाद में थोड़ी से टमाटर और थोड़ी सी हरी धन्या रख दूंगी जिससे देखने में थोड़ी अच्छी लगे तो यहां पर मेरी रेड़ी है दूसरे तरह की पापड़ी चार्ट तो आप लोग इस तरह से दो तरीके के पापड़ी कीजेगा और मेरे साथ अपना experience शेयर कीजेगा कि आपको कैसी लगी तो गाइस यह थी मेरी आज की वीडियो आई होप आप लोगों को पसंद आई है अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले अगर आप लोग में चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा मिलती हूं मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक कियर